आज हम लोग बात करेंगे इस वैलेंसी या यूँ बोले संयोजकता पर। तो क्या बताएँगे, किसी तत्व की संयोजकता हाइड्रोजन परमाणु की वो संख्या होती है जो उस तत्व के एक परमाणु से संयोग करती है। अगर उस तत्व के एक परमाणु से संयोग करती है, राइट, या फिर यूँ बोल सकते हैं कि किसी तत्व की बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं उसे ही संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहते हैं। और अपना अष्टक पूरा करने के लिए जितने इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता होती है उसे उस तत्व की संयोजकता कहते हैं। ये भी बोल सकते हैं। एग्जाम्पल्स के तौर पे अगर देखें तो वाटर एच टू ओ, राइट, जो एच टू ओ है इसमें हाइड्रोजन की संयोजकता आपकी एक होती है और ऑक्सीजन की दो होती है। इसका जब दोनों से फार्मूला ड्रा करके फार्मूला बनाते हैं तो दोनों का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होके बनता है एच टू ओ। ओके, आगे देखिए नेक्स्ट अगर देखें तो आगे अपन लोगों का आता है संयोजकता का इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत, राइट, या यूँ बोल दें इसका अष्टक नियम क्या होता है। संयोजकता का इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत या अष्टक नियम क्या होता है, तो क्या बताएँगे इसके कॉसेल और लुईस ने 1916 ईस्वी में इसका प्रतिपादन किया था और लैंगम्यूर ने 1919 में इसका क्या किया, अध्ययन किया था पूरी तरीके से, राइट। तो इस तरीके से सिद्धांत, ये सिद्धांत परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनिक विन्यासों पर आधारित होता है, इसलिए इसे संयोजकता का इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत भी कहा जाता है। ओके, तो इसके नेम नेक्स्ट अगर टॉपिक देखें तो अगले टॉपिक आते हैं कि इसकी अवधारणाएं कौन-कौन सी हैं, राइट। तो अवधारणाओं में देखें तो क्या बताएँगे, किसी भी तत्व की संयोजकता उसके बाह्यतम कोश की इलेक्ट्रॉन की संख्या पर निर्भर करती है। कोई भी एलिमेंट है उसकी संयोजकता बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन की संख्या पर निर्भर करती है। वो कैसे, जैसे ऑक्सीजन ओ एट है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जब करते हैं तो क्या आता है, टू सिक्स आता है। इसमें सिक्स जो है वो संयोजकता इलेक्ट्रॉन है और इसमें दो कामा छः जो है वो के कामा यल लिख सकते हैं, जो यल है वो हमारा संयोजी कोश है। ओके, तो यहाँ से क्या समझ में आया कि किसी भी तत्व की संयोजकता उसके बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करती है। बाह्यतम कोश संयोजी कोश भी कहलाता है, अतः इसमें उपस्थित इलेक्ट्रॉन संयोजी इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। ओके, अगला अगर देखें तो इसी में हम लोग बात कर लेते हैं अक्रिय गैस या फिर यूँ बोल दें उत्कृष्ट गैसें। इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको दिया गया है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के अकॉर्डिंग देखें तो अक्रिय गैसों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, लास्ट में इनकी कोश जो होती है पूर्ण होती है, अष्टक जो होता है पूर्ण होता है, और जब अष्टक पूर्ण होता है तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, इसके स्थायी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, जैसे हीलियम है, हीलियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपका दो है, नियान का देखें तो दो कामा आठ होता है, तो आठ जो है वो क्या है कि बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉन है, तो इसलिए इसकी अष्टक पूर्ण है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट अगर देखें तो अगला पॉइंट अपना क्या आता है, जिन तत्वों के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या आठ से कम होती है वे इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान या साझे द्वारा अपना अष्टक पूर्ण करते हैं, इसे ही अष्टक नियम भी कहा जाता है। ओके, और इसे ही अष्टक नियम कहते हैं, या फिर ये बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉनों के आदान प्रदान या साझा किए गए इलेक्ट्रॉनों की संख्या उस तत्व की संयोजकता भी कहलाती है। क्या बोला कि इलेक्ट्रॉनों के आदान प्रदान से या साझा किए गए इलेक्ट्रॉनों की संख्या को उसकी संयोजकता भी कहते हैं। ओके।